जैसे कि jain dharm में मैंने जितना भी सुना है वो दो अ, तरह के होते हैं, Shwetamber और Digambar.
जी।
तो उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए आप।
तो बेसिकली Shwetamber जो संप्रदाय है वो श्वेत वस्त्र को धारण करते हैं, उनको हम Shwetamber jain नाम देते हैं। और Digambar संप्रदाय में दिग मतलब आकाश ही जिसका अंबर मतलब वस्त्र है, मतलब चारों दिशाएं या आकाश, दसों दिशाएं या आकाश जिसका वस्त्र है, उनको हम Digambar कहते हैं। तो फॉलोअर्स की दृष्टि से देखा जाए तो Digambar और Shwetamber में आपको, आप कैसे इन, इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, तो जो श्वेत वस्त्रधारी साधु को फॉलो करते हैं, सफ़ेद वस्त्रधारी साधु को जो फॉलो करते हैं वो Shwetamber, और जो वस्त्र नहीं है ऐसे साधु को फॉलो करते हैं उनको Digambar कहते हैं।
श्वेत मतलब अब सफ़ेद और ओके Shwetamber, ओके, वो Digambar कहते हैं।
अब इनमें भी मूर्तियों की बात करें तो जनरली हर एक संप्रदाय, जैसे Digambar संप्रदाय की बात करें तो Digambar संप्रदाय में उनके सभी मंदिरों में मूर्तियों पर कोई भी लेप आदि नहीं होता है, तो उससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये Digambar मंदिर है।
रीज़न मतलब वो मतलब आप जैसे कि उनको साफ करना ऐसा कुछ नहीं, लेप मतलब
लेप नहीं होता, मतलब कंटिन्यूअसली सुबह से शाम तक उस पर कोई लेप नहीं होता है, और उस पर कोई भी आ, क्या बोलते हैं, कोई भी अंग पर कुछ लगा नहीं होता है या आंखें नहीं होती है या ये सारी चीज़ें, आंखें अलग से नहीं लगी होती हैं, जो मूर्ति में उकेरी हुई होती है वो आंखें तो है लेकिन अलग से आंखें नहीं लगी है।
हाँ ओके समझ गया मैं। फूल वगैरह कुछ। अच्छा, मतलब हाँ, जो जिस जैसे कि जैसे बनाया है वैसे ही
जैसे एक पत्थर से जो जो भी बनाया जा सकता है, नक्काशी द्वारा जो जो भी उकेरा जा सकता है वही हो, वो है Digambar.
जितना भी बनाया वही वही समझ गया।
और Shwetamber मूर्ति यदि आप देखने जाएं तो Shwetamber मूर्ति में आपको आंगी वगैरह देखने को मिलेगा, जैसे बाजूबंद है या फिर यहाँ पर हृदय का जो कमल होता है उस कमल पर आपको स्वर्णिम देखने मिलेगा, या फिर उनकी आंखों पर आपको खुली हुई आंखें देखने मिलेगी। तो ये सारी चीज़ों को आप देखते हैं तो उससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये Shwetamber मूर्ति है।
हम्म ओके। और उनके रूल्स मतलब मैंने ऐसा सुना है कि जो पता नहीं कि मैं शायद गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन जो Digambar होते हैं वो रूल्स में ज़्यादा बिलीव करते हैं, मतलब जो, और Shwetamber में चलता है ऐसा, राइट है?
देखो, मैं इस पे मतलब काफ़ी हद तक सहमत नहीं हूँ, क्योंकि रूल्स सबके लिए बराबर है, ठीक है।
ओके। हम्म।
आज मैं बात करूं कि जैसे आपने बोला, मैं एक, इसको एक जनरलाइज टर्म में बात करता हूँ, है ना।
हाँ, जनरली बात ही की है क्योंकि वो अलग हो जाएगा।
तो जनरलाइज टर्म में एक ऐसी ऐसी बात है कि भाई जो जैन है उनको आलू नहीं खाना है, जो जैन है उनको रात्रि भोजन नहीं करना है, जो जैन है उनको मद्य मांस मदिरा आदि का सेवन नहीं करना है। तो ये जनरलाइज टर्म है, ठीक है, सब में आता है, ठीक है।
सब में आता है Shwetamber. ओके, राइट.
अब फॉलो करने वाली बात है तो इसमें सारे लोग ऐसे नहीं हैं कि जो इस चीज़ को फॉलो करते हैं।
हम्म।
मतलब चाहे आप Digambar समाज में ले लो, चाहे आप Shwetamber समाज में ले लो, सब सब लोग इस चीज़ को फॉलो नहीं करते। आइडियली इस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। यदि आप जैन हैं तो जैन शास्त्रों के मुताबिक आप जैन हैं तो इन सब चीज़ों को आपको फॉलो करना चाहिए।
हम्म हम्म।
अब हुआ क्या है कि इन द मॉडर्नाइजेशन सब अपनी अपनी अनुकूलता के हिसाब से इस, इन चीज़ों को फॉलो करते हैं।
हम्म।
तो अब जब जैसे बात करते हैं कि भाई चौविहार की बात करते हैं, रात्रि भोजन की बात करते हैं, तो लिखा हुआ है कि सूर्य अस्त होने से पहले आपको भोजन कर लेना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब अब ये जनरलाइज टर्म है, इसकी इसकी कोई आ, मतलब दूसरी विवक्षा नहीं हो सकती है, ये जनरलाइज है। सूर्य अस्त होने से पहले आपको भोजन कर लेना है। लेकिन इस चीज़ को कितना अनुकूलता के हिसाब से सब अपने अपने अनुकूलताएं देखते हैं। किसी ने टाइम बाउंड कर रखा है कि मैं छः बजे से पहले खा लूँगा, किसी ने आ, कोई उठ के देखता है कि भाई सूर्य किस आज कितने बजे अस्त होने वाला है तो मैं उससे पहले भोजन कर लूँ। तो सब अपने अपने अनुकूलताएं देखते हैं।
समझ गया। इन डिटेल में हम जाए तो Digambars में जैसे कि आपने भी कल बताया था कि वो जो मोक्ष वाली बात थी, वो अगर आप बता सके तो।
पार्डन मी।
सॉरी, उसमें ऐसा था कि हमने जब कल बात की थी तो अ, जो वुमेन्स होते हैं उनको मोक्ष नहीं मिलता है। उनको आपने बोला था कि उनको जेंट्स में जन्म लेना पड़ता है, आई थिंक.
हम्म।
वो आप एक बार बता बता सके तो।
तो जब बात आती है कि मोक्ष वाली बात आती है, मोक्ष वाली स्थिति आती है, तो उससे पहले जनरली ऐसा होता है कि आपके सारे वस्त्र छूट जाते हैं, आपका शरीर छूट जाता है, ठीक है।
ओके
तो सर, सबसे पहले जब दीक्षा की बात आती है तो हम दीक्षा की पहले बात कर लें कि दीक्षा का, हाँ, तो दीक्षा की एक बार बात कर लेते हैं कि दीक्षा दोनों, चाहे Digambar संप्रदाय हो चाहे Shwetamber संप्रदाय हो, दोनों में दीक्षा आती है और दोनों में दीक्षा का एकमात्र मतलब है कि संसार से निवृत्ति, ठीक है।
ओके सॉरी, तो पहले दीक्षा की बात कर लेते हैं, उसके बाद में ये आते हैं। निवृत्ति। ओके।
अब जब हम बात करते हैं Shwetamber संप्रदाय की, तो वहाँ पर आपने जैसे कल मुझसे पूछा था कि भाई वहाँ पर इतना धूमधाम से दीक्षा ली जाती है तो ऐसा क्यों?
हाँ, मतलब जैसे कि हम ज- जब शादी करते हैं दूसरे हमारे धर्म में, तो वहाँ पे उतना ज़्यादा होता है, मतलब तो उस पे क्यों?
जी। जी। जी, तो जो, जो Shwetamber धर्म का यदि मैं थोड़ा बहुत लॉजिक लगाऊं, क्योंकि यहाँ पर मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो मेरे लॉजिक्स और मेरे समझ के अनुसार बात कर रहा हूँ। मैंने ये चीज़ें कहीं पे भी ना पढ़ी है ना, मतलब मैंने Digambar संप्रदाय का तो पूरा नॉलेज मेरे को है, लेकिन Shwetamber संप्रदाय की यदि मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें पढ़ी भी हैं और कुछ चीज़ें मैं अपने लॉजिक से बात करता हूँ।
ओके। ठीक है।
तो मैं बात करूँगा कि भाई जो Shwetamber संप्रदाय है वहाँ पर जो दीक्षा की बात हो रही है, वो दीक्षा की बात में इतना खर्चा क्यों आता है? वहाँ पर वो खर्चा नहीं है, वो न्योछावरता है। मेरे पास जितनी चीज़ें हैं मैं वो सारी की सारी चीज़ें न्योछावर करके और मैं उन सारी चीज़ों से मुक्त हो रहा हूँ।
न्योछावर। ओके।
मेरे पास इतनी संपदा है तो वो मैं सारी संपदाएं देकर और मैं उस चीज़ से मुक्त हो रहा हूँ और अब मुझे उन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है।
नहीं है।
इसलिए अब मैं दीक्षा धारण करके उन सारी चीज़ों से मुक्त होके और आगे मुक्ति पथ पर जाऊंगा। तो ये जनरली Shwetamber संप्रदाय का थॉट प्रोसेस है एज पर आई नो।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरा जो Digambar संप्रदाय की बात करेंगे, Digambar संप्रदाय में दीक्षा कैसे ली जाती है, तो Digambar संप्रदाय में दीक्षा इस तरीके से ली जाती है कि भाई जैसे मुझे दीक्षा लेनी है तो मैं गुरु के पास गया, गुरु के पास जाकर और विनय से उनसे आज्ञा ली कि भाई मुझे दीक्षा लेनी है। गुरु उन सारी चीज़ों को देखते हुए कि भाई मेरी चर्या कैसी है, मेरे मेरा थॉट प्रोसेस क्या है और मैं दीक्षा के काबिल हूँ या नहीं। यदि मैं दीक्षा के काबिल हूँ, मेरा थॉट प्रोसेस उस हिसाब से उस अनुकूल है, मेरा धर्म के मामले में उतना नॉलेज है कि मैं दीक्षा लेकर और फर्दर उस चीज़ को कंटिन्यू कर सकता हूँ, तब मुझे दीक्षा मिलती है। तो Digambar संप्रदाय और Shwetamber संप्रदाय में दो चीज़ों का जो मतलब मूलभूत चीज़ों का फ़र्क है।
फर्क है।
एक बाह्य में जो चीज़ें हैं वो छोड़ना वो Shwetamber संप्रदाय में ज़्यादा देखने को मिलता है। और Digambar संप्रदाय में अपन देखने जाए तो अंतरंग चीज़ों को छोड़ना, उसमें उस पर ज़्यादा भार होता है।
हम्म हम्म हम्म। मतलब मु- मैं मैं जितना समझ पाया, मतलब अ, Digambar जो कम्युनिटी है तो उसमें अ, जब आपको दीक्षा लेनी है तो अंदर की भावनाएं देखी जाती है। अगर वो लगे कि नहीं है कि या अभी ऐसा कुछ नहीं है तो वो देते हैं फिर बाद में गुरुजी
यदि लगता है कि और अभ्यास की ज़रूरत है, इस इस वक्त इनको स्वाध्याय मतलब इस वक्त इनको दीक्षा की ज़रूरत मत नहीं है या फिर दीक्षा नहीं दे सकते हैं, तो उस टाइम पे उनको दीक्षा नहीं दी जाती है, उनको और अभ्यास के लिए उनको प्रेरित किया जाता है।
की ज़रूरत नहीं है।
जैसे कि आज समझो कि मुझ में कोई ऐस, एक ऐसी चीज़ दिखी कि जहाँ पर मुझे अभ्यास की ज़रूरत है, तो गुरुजी उस चीज़ को स्पेसिफिक हाईलाइट करके और मुझे कहेंगे कि यहाँ पर आपको अभ्यास की ज़रूरत है।
हम्म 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 हम्म।
यदि इस चीज़ को फॉलो मतलब ये चीज़ फॉलो नहीं हुई तो आगे जाके Digambar संप्रदाय पर लांछन लग सकता है, इसलिए आप यहाँ पर इस चीज़ को इम्प्रूव करो। तो that is the whole thing. ये चीज़ Shwetamber संप्रदाय में भी हो सकती है, मैंने ज़्यादा उनसे इंटरेक्शन नहीं किया है इसलिए मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन बेसिकली जो मैं मैं मूलतः Digambar संप्रदाय से बिलोंग करता हूँ, इसलिए मुझे Digambar संप्रदाय का लगभग पूरी चीज़ें।
ओके, समझ गया।